आलिया भट बॉलिवुट की होनेहर और खुबसूरत अदाकारा हैं। उनकी पैदाईश 15 मार्च 1993 को मुंबई में हुई थी। वो फिल्मसाज महेज भट और अदाकारा सोनी रासदान की बेटी हैं। उनके वालिद जराती और वालदा जर्मन हैं। जबके आलिया के पास तानवी शहरियत भी है। आलिया भट की एक बड़ी बेहन शाहीन भी हैं। उनके अदाकारा पूजा भट राहुल भट उनके सोतेले बेहन भाई हैं। दोस्तों फिल्मों में आने से कबल आलिया भट काफी मोटी हुआ करती थी। और उन्होंने फिल्म डेब्यू के लिए अपना 16 किलो वजन कम किया था। लिया भट ने अपने केरियर का आगास 2012 में करन जोहर की फिल्म स्टूडन्ट आफ दी एयर से किया था। जबके वो 1999 में आने वाली फिल्म संगर्ष में बतौर चाइल्ड आर्टेस भी काम कर चुकी है। दोस्तों अगर आलिया भट के माली असासों की बात की जाए तो वो तकरीबन 74 करोर रूपे से जाइद बनते हैं। वो मुंबई में तीन लक्षरी फ्लैटो की भी मालकन हैं। उनके पास गाडियों में रेंज रोवर, ओडी, बीम डव्यू समेत पाच लक्षरी गाडिया मौजूद हैं। वो एक फिल्म में काम करने का तकरीबन 15 करोर रूपे लेती हैं। तबके इश्टिहार की फीज एक से तीन करोर रूपे तक है। दोस्तों आलिया का कई लोगों के साथ रूमैंस भी रहा जिनमें सिधात मलहोतरा और वरुन दवन नुमाया हैं। पहम अलिया भट की मुलाकात रंबीर कपूर से हुई। जिसके बाद दोनों ने तकरीबन 5 साल बाद एक दूसरे को अपना जीवन साती बना लिया। अलिया भट के एक कजन इमरान हाश्मी बॉलिवुट के मकबूल तरीन अदाकार हैं। जबके मोहित सूरी भी हिदायतकारी के शोबे से मुनसलिक हैं। के चचा गेश भट काम्याब प्रोड्यूसर हैं। उनकी चंद सूपर हिट फुल्मों में राजी, बदरी की दुलहनिया, स्टेटस और डियर जिन्दगी भी शामिल हैं। अलिया भट को अब तक 12 फिल्मी और गेर फिल्मी एवार्ड मिल चुके हैं। जिन में से 4 फिल्म फियर एवार्ड भी शामिल हैं। हाईवे, राजी, गली बॉइज और उरता पंजाम में अलिया की अदाकारी को खूब पसंद किया था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, कॉमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजाद जरूर कीजिए। और फेस्बुक पेज को लाइक करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और साथ में बेल आइकन को दवाना ना भूलिएगा ताके आने आली हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बरवक्त मिल सके।